Hello and welcome in VK classes. आज हम optative सेंटेंस पढ़ेंगे। इसके पहले assertive sentence, imperative sentence, exclamatory sentence और इंट्रोगेटिव सेंटेंस हम लोगों ने पढ़ा। Optative सेंटेंस की पहचान एक्सक्लेमेशन मार्क होती है और optative सेंटेंस में इच्छा, प्रार्थना, आशीर्वाद, अभिवादन का भाव एक्सप्रेस होता है, व्यक्त होता है। Optative सेंटेंस की पहचान एक्सक्लेमेशन मार्क होती है। से टू को या सेड को विश्ड, प्रेड, ब्लेस्ड लिखते हैं। मे को डायरेक्ट से जब इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो माइट हो जाता है। इन्वर्टेड कॉमा को हटाते हैं तो कंजक्शन दैट का प्रयोग करते हैं। इम्परेटिव optative सेंटेंस में दो प्रकार के वाक्य देखने को मिलते हैं। पहला वाक्य जिसमें शुभकामना होती है। जब हम किसी को शुभकामना देते हैं, विश करते हैं, तो सेड को और सेड टू को विश्ड लिखा जाता है। और जब हम गॉड से प्रे करते हैं किसी के लिए, भगवान से प्रार्थना करते हैं किसी के लिए, तो सेड और सेड टू को प्रेड लिखते हैं। पहला सेंटेंस आप देखो, he said may God help you. यहाँ पे गॉड से कहा गया है कि भगवान आपकी हेल्प करें। ये आपका यहाँ पे सेड के लिए क्या लिखेंगे, प्रेड लिखेंगे, क्योंकि ईश्वर से प्रार्थना की जा रही है। दूसरा सेंटेंस है, he said may you live long. उसने कहा मे यू लीव लॉन्ग, आपका जीवन क्या हो, लंबा हो। यहाँ पे वो विश कर रहा है, इसीलिए सेड और सेड टू को हम विश्ड लिखेंगे। तो हमने optative सेंटेंस में देखा कि इन्वर्टेड कॉमा के बाद मे लिखा होता है और लास्ट में एक्सक्लेमेशन मार्क होता है। दूसरा सेंटेंस भी देखिए, इन्वर्टेड कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के बाद मे लिखा है और लॉन्ग के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क है। तो इसमें दो टाइप के सेंटेंस होते हैं जो शुरू होते हैं, एक मे गॉड से होता है, एक मे यू से होता है। मे गॉड से अगर कोई सेंटेंस शुरू हो तो आप सेड के लिए क्या लिखोगे, प्रेड लिखोगे, क्योंकि वहाँ गॉड से प्रे की जा रही, प्रार्थना की जा रही है। और जब कोई सेंटेंस मे यू लिखा हो, मे ही लिखा हो, ऐसा लिखा होता है तो सेड के लिए विश्ड लिखते हैं, क्योंकि यहाँ पे शुभकामना दी जा रही है।
एक्सक्लेमेशन मार्क को चेंज करके फुल स्टॉप लिखते हैं।
मे गॉड से होगा तो यहाँ पे प्रेड लिखेंगे। सेड और सेड टू के लिए कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाने के लिए कंजक्शन दैट का प्रयोग करेंगे।
मे यू से लिखा होगा, मे ही से लिखा होगा तो सेड और सेड टू के लिए विश्ड लिखेंगे और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाने के लिए कंजक्शन दैट का प्रयोग करेंगे। Optative सेंटेंस की पहचान एक्सक्लेमेशन मार्क होती है, ये आपको समझ में आ गया। Optative सेंटेंस में सेड और सेड टू को क्या लिखते हैं? विश्ड और प्रेड। प्रेड कब लिखते हैं? जब गॉड शब्द सेंटेंस में आता है। और विश्ड कब लिखते हैं? जब मे यू मे ही आता है। तो हम वहाँ पर सेड और सेड टू को क्या लिखते हैं? विश्ड। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को जब आप चेंज करोगे तो कंजक्शन दैट का प्रयोग करोगे। अगर आपसे कोई पूछे कि optative सेंटेंस की पहचान क्या होती है तो आप ये बताओगे इन्वर्टेड कॉमा के बाद मे लिखा होता है और लास्ट में एक्सक्लेमेशन मार्क होता है। मे और एक्सक्लेमेशन मार्क ये optative सेंटेंस की पहचान होती है। Now see the sentence, he said to me may you live long. He said to me may you live long. यहाँ पे क्या है? प्रेड है या यहाँ पे विश्ड है? यहाँ पे विश्ड है, इसीलिए हमने सेंटेंस को लिखा ही का ही लिखा और सेड टू के लिए विश्ड लिखा। मी का मी लिखेंगे और मे you live long है तो मे यू में सबसे पहले यू को चेंज करेंगे। जब यू को हम चेंज करते हैं, you change होगा मी के हिसाब से, यू का आई हो जाएगा। मे डायरेक्ट में लिखा हो तो माइट हो जाता है, लीव का लीव और लॉन्ग का लॉन्ग। तो ही के लिए ही लिखा, सेड टू को विश्ड लिखा क्योंकि यहाँ पे मे यू है। मी को मी चेंज करेंगे इनडायरेक्ट में, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाने के लिए that conjunction का प्रयोग करेंगे, दैट लिखा गया है। यू को चेंज करेंगे मी के अनुसार तो हो जाएगा आई, मे का हो जाएगा माइट, लिव का लिव और लॉन्ग का लॉन्ग। एक्सक्लेमेशन मार्क हट गया, लॉन्ग के बाद फुल स्टॉप हो गया। तो आपने सेड टू के लिए देखा क्या लिखा है? विश्ड। क्यों विश्ड लिखा है? क्योंकि यहाँ पे मे यू है। अगर मे गॉड होता तो यहाँ पे सेड और सेड टू के लिए हम प्रेड लिखते हैं। मे को क्या लिखा? डायरेक्ट में मे लिखा है, इनडायरेक्ट में बनाते समय चेंज करते समय मे को हम माइट कर देंगे और एक्सक्लेमेशन मार्क की जगह हम फुल स्टॉप कर देंगे। Now see the second sentence. See
Now see the second sentence. दूसरे सेंटेंस को देखते हैं। He said may God help you. May God लिखा हुआ है, ही को हमने इनडायरेक्ट में ही लिखा, सेड को हम प्रेड लिखेंगे। क्यों? क्योंकि मे गॉड है। सेड का प्रेड हो गया। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को जब हटाएँगे तो कंजक्शन दैट का प्रयोग करेंगे। मे गॉड है, सबसे पहले गॉड लिखेंगे, फिर मे को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते समय माइट कर देंगे, हेल्प का हेल्प होगा और यू को चेंज करेंगे तो मी हो जाएगा। पूरा सेंटेंस हमारा क्या चेंज होकर इनडायरेक्ट में बना? ही प्रेड। प्रेड क्यों लिखा आपको समझ में आ गया होगा। मे गॉड होगा तो सेड और सेड टू के लिए प्रेड लिखेंगे। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा दैट लिख दिया। He prayed that God might, may God है तो गॉड के लिए गॉड लिखा, मे का माइट हो गया, हेल्प का हेल्प होगा, मी का यू का मी हो जाएगा। He prayed that God might help me. तो आपने सेड और सेड टू को कैसे चेंज करते हैं? कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के लिए कंजक्शन दैट का प्रयोग करते हैं। मे डायरेक्ट में लिखा हो तो इनडायरेक्ट में माइट कर देते हैं। मे गॉड लिखा हो तो सेड और सेड टू को प्रेड, मे यू लिखा हो, मे ही लिखा हो तो सेड और सेड टू के लिए विश्ड लिखते हैं। Optative सेंटेंस की यही पहचान है, यही रूल होते हैं। अगर इन रूल को हम ध्यान में रखेंगे, इन नियमों को अगर हम ध्यान में रख के सेंटेंस को चेंज करेंगे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में, तो हमारे सेंटेंस में चेंज करते समय किसी प्रकार की कोई भी मिस्टेक नहीं होगी।
Now see the second example. Second example में my teacher said to me may you pass in first division. आप देखिए सेड टू में अंडरलाइन है और मे यू में अंडरलाइन किया गया है और डिवीज़न के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क है, इसमें भी अंडरलाइन है। तो मे यू लिखा हुआ है तो सेड टू को हमने क्या लिखा? विश्ड। माई टीचर का my teacher और सेड टू का क्या हो गया? विश्ड हो गया। इन्वर्टेड कॉमा के लिए दैट लिखा, my teacher wished me, comma inverted comma के लिए दैट हो गया। मे यू को चेंज करेंगे, पहले यू को चेंज करेंगे मी के हिसाब से आई हो जाएगा, मे का माइट हो जाएगा, पास का pass in first division. My teacher wished me that I might pass in first division. तो आपने देखा मे यू लिखा था तो सेड टू को क्या लिख दिया? विश्ड, और कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को क्या लिखा? That. You को आई बनाया, मे का माइट हो गया, पास का pass in the first division और एक्सक्लेमेशन मार्क की जगह क्या हो गया? Full stop. Now see the second sentence. अब दूसरा सेंटेंस हम देखते हैं। The people said may our king live long. People ने कहा may our king live long. The people का the people हो गया, मे आ किंग लिखा हुआ है तो यहाँ पे वही सेट को क्या लिखेंगे? विश्ड, और मे आ किंग लिखा है तो मे का माइट हो जाता है, आ किंग का दियर किंग और लिव लॉन्ग का लिव लॉन्ग होता है। इस प्रकार से हम Optative सेंटेंस को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं। हमने कई एग्जाम्पल यहाँ पे पढ़े और कई एग्जाम्पल पढ़ने के बाद ये हमको लर्न हो गया होगा। इसके रूल्स, इसके रूल्स यही हैं कि अगर मे गॉड लिखा हो तो आप सेड और सेड टू को प्रेड लिख दो, मे ही लिखा हो, मी मे यू लिखा हो तो आप सेड और सेड टू को विश्ड लिख दो, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को दैट लिख दो, एक्सक्लेमेशन मार्क को हटा के आप वहाँ पे फुल स्टॉप लिखोगे। तक हम लोगों ने पढ़ा कि मे यू लिखा हो, मे गॉड लिखा हो तो हम किन नियमों का प्रयोग करेंगे। अब आज हम
इसी वीडियो में ये पढ़ेंगे कि मे के बिना अगर सेंटेंस लिखा हो तो कैसे उसको हम चेंज करेंगे। अगर सेंटेंस में मे ना हो, जैसे मे गॉड लिखा होता है, मे यू लिखा होता है, जैसे सेंटेंस में लिखा हो ही सेड लिव लॉन्ग, ये लिखा हुआ है, तो आप ऐसे सेंटेंस को कैसे चेंज करोगे, इसका नियम आप देखो। मे के बिना विशेष या कर्सेस वाले सेंटेंस, सेट टू और सेट को लिखेंगे विश्ड, कर्स्ड भी लिखेंगे सेट और सेट टू को, क्योंकि अगर शुभकामना होगी तो विश्ड लिख देंगे। अगर किसी को हम श्राप देंगे या किसी को बद्दुआ देंगे तो उसके लिए कर्स्ड लिखेंगे। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को दैट नहीं लिखते, उसमें कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हम क्या करते हैं, दैट नहीं लिखते। Now see the sentence.
Now see the sentence. We said God save the president. We said God save the president. अब इसमें मे कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है, लेकिन जब इसको हम चेंज करेंगे तो वी का वी लिखेंगे, गॉड लिखा है इसलिए सेड को प्रेड लिख दिया, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा दैट हो गया, गॉड का गॉड और गॉड के बाद माइट लिख देंगे, सेव द प्रेसिडेंट। तो ऐसा वाक्य है ये जिसमें मे कहीं नहीं लिखा है, मे के बिना वाक्य है ये, लेकिन फिर भी इसमें हम माइट का प्रयोग करेंगे। अब हम दूसरे सेंटेंस को देखते हैं। My mother said you live in peace. My mother said, मेरी माँ ने कहा, यू लिव इन पीस, तुम अच्छे से रहो, शांति से रहो। माई मदर का माई मदर हुआ, यू है यहाँ पे इसलिए सेड को विश्ड लिख दिया, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा दैट हो गया। यू को चेंज करेंगे तो हो जाएगा आई। मे यहाँ पे नहीं है, फिर भी मे को यहाँ पे हमें अंडरस्टूड करना होगा, समझना होगा। आई के बाद माइट हो गया, लीव का लीव, इन पीस का इन पीस हो जाएगा। तो सेंटेंस चेंज होने के बाद बना my mother wished that I might live in peace. Sentence change हो गया। आपने पहले सेंटेंस में भी देखा, वहाँ मे नहीं था, हमने मे को अंडरस्टूड किया, समझा और मे का माइट कर दिया।
होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगा। आपको optative सेंटेंस समझ में आ गया होगा कि optative सेंटेंस की पहचान क्या होती है और डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते समय इसमें कौन से नियम लगाए जाते हैं। अगर आप इन नियमों को ध्यान से सुनोगे, कई बार सुनोगे, तो आपको नियम भी लर्न हो जाएंगे और बार-बार करने से आपका जो अभ्यास है वो इतना ज़्यादा हो जाएगा कि कोई भी सेंटेंस में किसी प्रकार की डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते समय किसी प्रकार की भी मिस्टेक नहीं होगी। I hope you like this video, you enjoy this video. Please like and subscribe the channel.
Take care.